दोस्तों अगर आप भी M P P S C, M P jail Prahari, M P S I, M P police, M P Vyapam से संबंधित जो भी परीक्षा की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप आज ही Unacademy app डाउनलोड कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। और आप जो है यहाँ पर आपके लिए बहुत सारे फायदे हैं अगर आप इस ऐप को डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, प्ले स्टोर से भी आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आपके लिए हम यहाँ पर बताते हैं कि क्या फायदे हैं आपके लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको इसको इंस्टॉल करना है, फिर इसके बाद आपके लिए इसको लॉगिन करना है। आपके लिए ईमेल आईडी और फोन नंबर से आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। फिर आप यहाँ पर चयन कर सकते हैं कि किस विषय की आप यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं। इसके बाद आपके लिए यहाँ पर देखिए क्या है, फ्री लाइव क्लास है, फ्री डेमो क्लास है। जी हाँ, यहाँ पर आपके लिए फ्री लाइव और फ्री डेमो क्लास आपके लिए उपलब्ध हैं और आपका जो भी यहाँ पर डाउट होगा उसका यहाँ पर डाउट क्लियर किया जाएगा आपका। और यहाँ पर देखिए फ्री लाइव टेस्ट, यहाँ पर आपके लिए फ्री लाइव टेस्ट भी हैं और यहाँ पर आपके लिए नोट्स भी बहुत सारे उपलब्ध हैं जो आप डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर। और आप फ्री लाइव टेस्ट भी हैं यहाँ पर, जिसके माध्यम से आप जो है ऑनलाइन टेस्ट भी यहाँ पर दे सकते हैं फ्री में, वो भी। यहाँ पर सबसे यहाँ पर देखिए आपको क्या है कि आपको जो भी यहाँ पर डाउट होगा तो आप यहाँ पर कमेंट करके टॉप एजुकेटर के माध्यम से सर इन सर के माध्यम से आप पूछ सकते हैं कि आपको इस क्वेश्चन में यहाँ पर डाउट है, तो आपका क्वेश्चन का आंसर आपके लिए जरूर दिया जाएगा। यहाँ पर आप लाइव चैट में भी, लाइव के माध्यम से भी, जब लाइव क्लास हो रही है तो उसके माध्यम से भी आप यहाँ पर पूछ सकते हैं सर लोग से क्वेश्चन कि इसमें हमें डाउट है, और टॉप एजुकेटर के माध्यम से आपके लिए यहाँ पर जवाब दिया जाएगा। और यहाँ पर आपके लिए दिख रहा होगा यहाँ पर पी डी एफ, वो भी फ्री पी डी एफ यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ्री पी डी एफ यहाँ पर आपके लिए डाउनलोड का ऑप्शन है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके माध्यम से आपके लिए यहाँ पर फिर आगे चल के आपको यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या है कि आपका जो भी आप टेस्ट यहाँ पर करते हैं तो उसका आपके लिए यहाँ पर जो है स्कोर कार्ड बताया जाता है कि आपके यहाँ पर इतने नंबर आए हैं आपके टेस्ट में और इतने नंबर हैं, और आपकी परफॉर्मेंस बताई जाती है कि। और यहाँ पर आपके लिए टॉप एजुकेटर के माध्यम से पेपर का एनालिसिस आपके लिए बताया जाता है। और यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारी टेस्ट मॉक टेस्ट सीरीज है, यहाँ पर आप देख सकते होंगे कि M P P S C, M P S I, M P jail Prahari, M P police, बहुत सारी टेस्ट सीरीज है। जो भी व्यापम से संबंधित आप परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो भी फ्री है आपके लिए यहाँ पर। तो आज ही आप जो ऐप है Unacademy ऐप को डाउनलोड कर लें। और यहाँ पर देखिए फ्री क्लास और प्लस क्लास, इसमें हम अंतर बता देते हैं आपके लिए कि फ्री क्लास है जो और प्लस क्लास यानी कि जो पेड क्लास है इसमें क्या अंतर है। तो यहाँ पर देखिए लिमिटेड सिलेबस इसमें कवर किया जाता है फ्री क्लास में, और आपके लिए लिमिटेड यहाँ पर टेस्ट हैं, लिमिटेड आपके लिए पी डी एफ नोट्स हैं और लिमिटेड यहाँ पर डाउट सॉल्यूशन है। किसमें? फ्री क्लास में। लेकिन आपके लिए जो प्लस क्लास है इसमें आपके लिए क्या है, यहाँ पर देखिए पेड क्लास में आपके लिए कंप्लीट सिलेबस कराया जाता है, बिल्कुल कंप्लीट आपके लिए, और अनलिमिटेड यहाँ पर आपके लिए टेस्ट हैं और अनलिमिटेड पी डी एफ नोट्स उपलब्ध कराए जाते हैं आपके लिए, और ऑल डाउट्स सॉल्व किए जाते हैं वो भी टॉप एजुकेटर के माध्यम से। तो यह अंतर आपका है फ्री क्लास में और प्लस क्लास में। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है कि गोल क्रांति का संबंध किससे है। चार विकल्प होंगे, आंसर बनता है तो कमेंट में जरूर बताते जाएं। गोल क्रांति का संबंध किससे है? टमाटर उत्पादन, आलू उत्पादन, अंडा उत्पादन या शलजम उत्पादन। तो यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि आलू उत्पादन। विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। गोल क्रांति का संबंध आलू के उत्पादन से है। भारत में आलू सोलहवीं सदी में पुर्तगाल से लाया गया था और इसके विकास के लिए केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान शिमला में इसकी स्थापना की गई थी। यह आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि क्या है आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? शिमला। अगला क्वेश्चन है, नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों में किसकी खेती की जाती है? क्वेश्चन नंबर दो है अपने यहाँ पर। तो नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों में किसकी खेती की जाती है? चाय, रबड़, कॉफी या इलायची। तो इस प्रकार चार विकल्प हैं और क्वेश्चन नंबर दो का यहाँ पर सही आंसर है कॉफी। विकल्प नंबर सी सही आंसर है। जिन्होंने भी सी बताया उनका सही आंसर है, यहाँ पर कॉफी की खेती की जाती है। अगला क्वेश्चन है क्या है कि दक्षिण पश्चिमी मानसून के तत्काल बाद में बोई गई फसल को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर देखिए दक्षिण पश्चिम मानसून के तत्काल बाद बोई गई फसल को क्या कहते हैं? रबी, खरीफ या वर्षा पुष्ट या शुष्क खेती। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर तीन और चार विकल्प हैं और इसका सही आंसर है विकल्प नंबर बी, खरीफ फसल कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? खरीफ फसल। खरीफ फसलों का भारतीय कृषि और देश की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाए रखने में महत्वपूर्ण ही योगदान रहा है। पिछले कुछ वर्षों के आंकड़ों के आधार पर ये फसलें औसतन बहत्तर दशमलव छह मिलियन हेक्टेयर भूमि पर उगाई जा रही हैं और लगभग एक सौ पाँच दशमलव नौ मिलियन टन खाद्यान्नों का उत्पादन पंचानवे दशमलव सात मिलियन टन है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत की श्रेणी में आता है? तो यहाँ पर आपके लिए बताना है कि गैर परंपरागत स्रोत की श्रेणी में आता है तो क्या आता है? कोयला, पेट्रोलियम या प्राकृतिक गैस या बायोगैस। तो इस प्रकार चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर चार का यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि बायोगैस। बायोगैस है जो यह गैर परंपरागत स्रोतों के अंतर्गत आता है। और देखिए जैव गैस या बायोगैस वह मिश्रण है जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जैविक सामग्री के विघटन से उत्पन्न होती है। यह सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा की ही नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। बायोगैस स्थानीय उपलब्ध कच्चे पदार्थों में कचरा से पैदा की जा सकती है। यह पर्यावरण मित्र और सी ओ टू न्यूट्रल है।
अगला क्वेश्चन है, भारत की कुल ऊर्जा खपत में निम्नलिखित साधनों के योगदान के आधार पर इनका सही अवरोही क्रम है। तो यहाँ पर सही अवरोही क्रम बताना है। अवरोही क्रम क्या है? चार विकल्प हैं, कोयला, पेट्रोलियम, जल विद्युत, प्राकृतिक गैस। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, जल विद्युत। पेट्रोलियम, कोयला, प्राकृतिक गैस, जल विद्युत। पेट्रोलियम, कोयला, जल विद्युत, प्राकृतिक गैस। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर एक। क्या है विकल्प नंबर एक में? कोयला, पेट्रोलियम, जल विद्युत और प्राकृतिक गैस। विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ से उत्तम किस्म के लोहे अयस्क की प्राप्ति होती है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यह सभी लोग आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर छह का क्या है इसका सही आंसर? निम्नलिखित में से कहाँ से उत्तम किस्म के लोहे अयस्क की जो प्राप्ति होती है वह होती है कहाँ से? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी सही आंसर होगा, बेलाडीला जो है यह सही आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। देखिए बेलाडीला छत्तीसगढ़ में स्थित पहाड़ियों की सुंदर श्रृंखला है, यहाँ प्रचुर मात्रा में लोहे खनिज पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार? यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। थोरियम का भंडार बताना, विश्व का सबसे बड़ा, वो भी भारत में है, तो भारत के किस राज्य में है? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या असम? तो क्वेश्चन नंबर सात का यहाँ पर जो सही आंसर है वह बताना है। क्वेश्चन नंबर सात का यहाँ पर सही आंसर होगा वह विकल्प नंबर एक, यानी कि केरल। एक विकल्प नंबर सही आंसर है। थोरियम धातु की खोज अठारह सौ अट्ठाईस में की थी। अब आपसे एक क्वेश्चन बनता है कि थोरियम धातु की खोज कब की थी? तो यह अठारह सौ अट्ठाईस में की गई थी इसकी खोज, और बर्जीलिए सनी थोराइट अयस्क में की थी। यद्यपि इसके अनेक अयस्क ज्ञात हैं, परंतु मैग्नेसाइट इसका सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है यह बताना है। क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर, खनिज तेल मुख्यतः परतदार चट्टानों में पाया जाता है। मुंबई हाई भारत का सबसे बड़ा तेल उत्पादक क्षेत्र है। भारत के मूल पेट्रोलियम उत्पादन का लगभग दो तिहाई अपतटीय अपतटीय क्षेत्रों से प्राप्त होता है, या उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर है कि कौन सा कथन सत्य है, तो आपका यहाँ पर आंसर है विकल्प नंबर डी, यानी कि उपरोक्त सभी कथन यहाँ पर सत्य हैं, यानी कि तीनों कथन यहाँ पर कैसे हैं? सत्य हैं। और देखिए यहाँ पर खनिज तेल मुख्यतः परतदार चट्टानों में पाया जाता है। मुंबई हाई भारत का सबसे बड़ा तेल उत्पादक क्षेत्र है। भारत के मूल पेट्रोलियम उत्पादन का लगभग लगभग दो तिहाई अपतटीय क्षेत्र में से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है, तलचर प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है मध्य प्रदेश का, छत्तीसगढ़ का, बिहार का या उड़ीसा का? चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर बताना है, क्या है इसका सही आंसर?
तलचर प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है? तो यहाँ पर सही आंसर विकल्प नंबर डी क्या है? उड़ीसा। उड़ीसा जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। भारत के कुल कोयला योगदान उत्पादन का सर्वाधिक भाग गोंडवाना युगीन चट्टानों में मिलता है, जिसका विस्तार नब्बे हजार छह सौ पचास वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर है। इसका सबसे प्रमुख क्षेत्र पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा राज्यों में फैला है, जहां से कुल उत्पादन का छिहत्तर प्रतिशत कोयला प्राप्त किया जाता है, जबकि सत्रह प्रतिशत कोयला मध्य प्रदेश और तथा छत्तीसगढ़ से छह प्रतिशत कोयला आंध्र प्रदेश और यहाँ से मिलता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम कपास मिल यानी कि सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना किस शहर में हुई थी? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखना है। बताइए सभी लोग क्वेश्चन नंबर दस का आंसर क्या है इसका सही आंसर? भारत में प्रथम कपास मिल सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना किस शहर में की गई थी? तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा कोलकाता। विकल्प नंबर डी यहाँ पर सही आंसर है। देखिए, आधुनिक ढंग की सूती वस्त्र की पहली मिल की स्थापना अठारह सौ अठारह कोलकाता के समीप पोर्ट ग्लास्टर में की गई थी। या यह भी आपके लिए याद रखना है, सन कब की गई थी इसकी स्थापना? अठारह सौ अठारह में, किंतु यह असफल रही। परंतु पुनः इसको अठारह सौ इक्यानवे मुंबई में एक मिल स्थापित की गई जो असफल रही। सबसे पहला सफल आधुनिक कारखाना अठारह सौ चौवन में मुंबई में ही काउसजी डाबर द्वारा खोला गया, जिसमें उन्नीस सौ छप्पन में उत्पादन प्रारंभ हुआ। सॉरी अठारह सौ अठारह सौ छप्पन में उत्पादन प्राप्त हुआ। अगला क्वेश्चन है, बरौनी निम्न में से किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? बरौनी बताना है, तेल शोधन उद्योग, चमड़ा उद्योग, लोहे इस्पात उद्योग या कागज उद्योग। चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का यहाँ पर सही आंसर बताना है। बरौनी जो है किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर विकल्प नंबर एक, तोल तेल शोधन उद्योग। तेल शोधन उद्योग यहाँ पर विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर है। देखिए, बिहार में तेल शोधक कारखाना बेगूसराय के बरौनी में है, यह बिहार में है और जो सोवियत संघ की मदद से स्थापित किया गया था। और बरौनी उत्तरी बिहार का प्रमुख औद्योगिक नगर है। बरौनी में तेल शोधन कारखाना और ताप शक्ति संयंत्र भी है। गंगा पर सड़क पुल और रेल पुल है और प्रमुख राजमार्गों और रेल और जलमार्गों से जुड़ा यह नगर एक कृषि व्यापार केंद्र भी है। बरौनी नगर के महाविद्यालय ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, जॉर्ज ऑकलैंड ने सर्वप्रथम भारत में अठारह सौ पचपन में ईस्वी में किस स्थान पर जूट की मिल स्थापित की थी या स्थापना की थी?
तो बताइए कहां पर की थी, यह बताना है क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर जॉर्ज ऑकलैंड ने सर्वप्रथम भारत में कब? अठारह सौ पचपन ईस्वी में। तो किस स्थान पर जूट मिल की स्थापना की थी? तो यहाँ पर सही आंसर है क्या है? रिसरा में। रिसरा में विकल्प नंबर एक सही आंसर है। भारत जूट से बनी वस्तुओं का सबसे बड़ा उत्पादक तथा दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश है। भारत में सर्वप्रथम अठारह सौ उनसठ ईस्वी में कोलकाता के निकट निसरा में हुगली नदी के किनारे जूट मिल की स्थापना की गई थी। भारत संपूर्ण विश्व के पैंतीस प्रतिशत जूट के सामानों का निर्यात करता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चीनी का कटोरा कहा जाता है तो वह भारत का कौन सा राज्य है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, आंध्र प्रदेश, बिहार। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है और तेरह का यहाँ पर जो सही आंसर होगा वह है क्या है? उत्तर प्रदेश। विकल्प नंबर एक, विकल्प नंबर एक जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। देखिए भारत के उत्तर प्रदेश को चीनी का कटोरा कहा जाता है, विश्व का चीनी का कटोरा क्यूबा को कहा जाता है। अब यहाँ पर आपसे पूछा भारत का, तो भारत का तो किसको कहा जाता है? उत्तर प्रदेश को, लेकिन विश्व का चीनी का कटोरा कहा जाता है तो क्यूबा, क्यूबा देश को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजमार्ग संपूर्ण देश के सड़क परिवहन का लगभग कितना प्रतिशत यातायात संपन्न कराती है? तो कितना प्रतिशत संपन्न कराती है यह बताना है। बीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, साठ प्रतिशत या अस्सी प्रतिशत। तो क्वेश्चन नंबर चौदह के यहाँ पर जो सही आंसर है आपका वह होगा विकल्प नंबर क्या है? बी, यानी कि चालीस प्रतिशत। बी आपके लिए याद रखना है। राष्ट्रीय राजमार्ग बहुत ही महत्वपूर्ण है। यद्यपि ये कुल सड़क नेटवर्क का मात्र दो प्रतिशत है, किंतु इन पर कुल सड़क यातायात का लगभग चालीस प्रतिशत यातायात होता है। यह मंत्रालय राष्ट्रीय राजमार्गों के विकास और अनु, अनुरक्षण का कार्य मुख्यतः एजेंसी प्रणाली के आधार पर करता है। अगला क्वेश्चन है, देखिए क्या है, भारतीय रेलवे की सर्वप्रथम रेलगाड़ी गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में बोरीबंदर मुंबई छत्रपति शिवाजी टर्मिनल से थाने के बीच चली। तो यह बताना है कब चली थी, सन बताना है आपके लिए। सोलह अप्रैल अठारह सौ इक्यावन को, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, या पंद्रह अगस्त अठारह सौ तिरपन को, पंद्रह अगस्त अठारह सौ चौवन को। तो इस प्रकार चार विकल्प हैं और इसका सही आंसर है क्या है? विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। देखिए क्या है, सन अठारह सौ तिरपन में बहुत ही मामूली शुरुआत से जब पहली अप ट्रेन ने मुंबई से थाने तक चौंतीस किलोमीटर की दूरी तय की थी और अब भारत रेल विशाल नेटवर्क में विकसित हो चुका है। और इसके यहाँ पर देखिए एक लाख पंद्रह हजार किलोमीटर मार्ग की लंबाई पर सात हजार एक सौ बहत्तर स्टेशन फैले हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस नगर में दो रेलवे जोन का मुख्यालय है? तो बताइए, यहाँ पर चार विकल्प हैं आपके सामने, सभी लोग आंसर बताएंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सोलह, भारत के किस नगर में दो रेलवे जोन का मुख्यालय है? तो यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी, विकल्प नंबर सी यानी कि मुंबई। मुंबई यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है, निजी क्षेत्र में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ निर्माणाधीन है? तो कोच्चि में, हैदराबाद में, मोपा में या गुवाहाटी में? तो चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। निजी क्षेत्र में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ निर्माणाधीन है? तो इसका सही आंसर है कोच्चि। कोच्चि विकल्प नंबर एक सही आंसर है। एयर इंडिया भारत की ध्वजवाहक विमान सेवा है। यह भारत सरकार की चलाई हुई दो विमान सेवाओं में से एक है। दूसरी है कौन सी है? इंडियन एयरलाइंस, जिसका एयर इंडिया में विलय हो चुका है। एयर इंडिया का कार्यवाहक केंद्र मुंबई का छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। अगला क्वेश्चन है, क्या है, मार्मागांव पत्तन स्थित है, कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में, महाराष्ट्र में, गोवा में, उड़ीसा में। चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह का सही आंसर बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। मार्मागांव पत्तन कहाँ पर स्थित है यह बताना है और इसका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी, क्या है? गोवा। विकल्प नंबर सी जिन्होंने बताया उनका राइट आंसर है। यहाँ इसको मुरगांव या मोरमुगांव भी इसको कहते हैं। भारत के गोवा राज्य के दक्षिण गोवा जिले का एक तालुक और नगर पालिका समिति है। यह भारत का प्रमुख पत्तन है। यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है भी है। अगला क्वेश्चन है, सेतु समुद्रम परियोजना जिन्हें जोड़ती है वे हैं, तो कौन कौन से हैं? पाक खाड़ी और पाक जल संधि, पाक खाड़ी और बंगाल की खाड़ी, कुमारी अंतरीप और मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी और पाक की खाड़ी। तो इस प्रकार चार विकल्प। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सेतु समुद्रम परियोजना निम्न में से किन्हें जोड़ती है? तो यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी, क्या है? देखिए मन्नार की खाड़ी और पाक खाड़ी, यह आपका सही आंसर है। सेतु समुद्रम जहाजरानी नहर परियोजना भारत एवं श्रीलंका के मध्य एक भारत एवं श्रीलंका के मध्य पाक जल डमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी को जोड़ने का प्रस्ताव है। इसके द्वारा सेतु समुद्रम क्षेत्र के छिछले सागर में एक जहाजरानी उपयुक्त नहर बनाकर भारतीय प्रायद्वीप की परिधि पर एक नौवहन मार्ग सुलभ होगा।
अगला क्वेश्चन है, मुंडा जनजाति कहाँ निवास करती है? तो जो मुंडा जनजाति है यह बताना है कहाँ पर निवास करती है, बताइए। बिहार में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में। चार विकल्प। क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। मुंडा जनजाति बताना है कहाँ पर निवास करती है, और यह निवास करती है झारखंड में। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। मुंडा भारत की एक जनजाति है जो मुख्य रूप से झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र में निवास करती है। झारखंड के अलावा बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा आदि भारतीय राज्यों में भी रहती है। इनकी भाषा मुंडारी ऑस्ट्रो एशियाटिक परिवार की एक प्रमुख भाषा है। इनका जो भोजन है मुख्य रूप से धान, मंडूरा, मक्का, जल, जंगल के फल फूल, कंदमूल हैं। वे सूती वस्त्र पहनते हैं। महिलाओं के लिए विशेष प्रकार की साड़ी होती है जिसे बारह हथिया बारकी लजा कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? रावी नदी, ब्यास नदी, झेलम नदी या सतलज नदी? तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भाखड़ा नांगल बांध परियोजना जो है यह किस नदी पर है? तो आपका सही आंसर होगा सतलज। विकल्प नंबर डी यहाँ पर सही आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन है क्या है, निम्नलिखित में से कौन जनजाति मौसमी प्रवास से संबंधित है? तो मौसमी प्रवास से संबंधित है थारू, भोटिया, जौनसारी या भोक्सा। तो क्वेश्चन नंबर बाईस इसका आंसर क्या है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति मौसमी प्रवास से संबंधित है? तो यह है भोटिया। भोटिया विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। बी जिन्होंने बताया उनका सही आंसर। भोटिया उत्तराखंड की एक प्रमुख जनजाति है जो उत्तराखंड और तिब्बत के सीमावर्ती हिमालय की घाटियों में रहती है। ये खानाबदोश खानाबदोश लीग लोग लोग ग्रीष्म ऋतु में बुग्याल में चले जाते हैं और शरद ऋतु में वापस घाटियों में लौट आते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बताइए क्वेश्चन नंबर तेईस का right answer valley of flowers तो कहाँ पर है यह राष्ट्रीय उद्यान? उत्तराखंड में, जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, केरल में। तो इसका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि उत्तराखंड। उत्तराखंड विकल्प नंबर एक सही आंसर है। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान एक फूलों की घाटी का नाम है इसे, और इसे अंग्रेजी में वैली ऑफ फ्लावर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Valley of flowers. और यह भारतवर्ष के उत्तराखंड राज्य के गढ़वाल क्षेत्र में है। यह फूलों की घाटी विश्व संगठन यूनेस्को द्वारा सन उन्नीस सौ बयासी में घोषित विश्व धरोहर स्थल नंदा देवी अभ्यारण्य नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान का एक भाग है। यह अगला क्वेश्चन है, रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य है, यह भारत के किस प्रदेश में है तथा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यह भी बताना है किसके लिए प्रसिद्ध है और भारत के किस प्रदेश में स्थित है। गुजरात में बब्बर शेर, राजस्थान काला हिरण, राजस्थान बब्बर शेर या गुजरात जंगली गधा। तो इस प्रकार बताइए क्या होगा इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर चौबीस का।
और इसका सही आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि राजस्थान बब्बर शेर। जो रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य है यह भारत के राजस्थान राज्य में है और यह किसके लिए प्रसिद्ध है? बब्बर शेर। विकल्प नंबर सी यहाँ पर सही आंसर है। देखिए यहाँ पर रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के सवाई माधोपुर जिले में स्थित है। यह उत्तर भारत के बड़े राष्ट्रीय उद्यानों में गिना जाता है। तीन सौ बानवे वर्ग किलोमीटर में फैले इस उद्यान में अधिक संख्या में यहाँ पर बरगद के पेड़ दिखाई देते हैं। यह उद्यान बाघ संरक्षित क्षेत्र है। यह राष्ट्रीय अभ्यारण्य अपनी खूबसूरती, विशाल परिक्षेत्र और बाघों की मौजूदगी के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। अभ्यारण्य के साथ साथ यहाँ एक ऐतिहासिक दुर्ग भी पर्यटकों की अपनी ओर आकर्षित करता है। लंबे समय से यह राष्ट्रीय उद्यान और इसके नजदीक स्थित रणथंभौर जो दुर्ग पर्यटकों को विशेष रूप से प्रभावित करता है। अगला क्वेश्चन है, पेरियार वन्य पशु विहार किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर पच्चीस का आंसर बताना है। केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक या तेलंगाना। तो इसका सही आंसर है यहाँ पर क्या है? तो इसका सही आंसर है केरल। विकल्प नंबर यहाँ पर एक यहाँ पर सही आंसर है केरल। देखिए पेरियार राष्ट्रीय उद्यान दक्षिण भारत के केरल राज्य में स्थित है। यह राष्ट्रीय उद्यान एक बाघ संरक्षित क्षेत्र है। उद्यान सन यहाँ पर क्या है दस सौ चालीस से पेरियार नदी के परिक्षेत्र में स्थित है। पेरियार उद्यान को वर्ष यहाँ पर अठारह उन्नीस सौ अंठावन से हाथी संरक्षण परियोजना के अंतर्गत भी लाया गया। यहाँ नदी के गहरे जल में हाथी तैरने का अभ्यास भी करते हैं। नीलगाय, सांभर, भालू, चीता तथा तेंदुआ आदि जंगली जानवर भी यहाँ पर पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में जन्म लेने वाले एक अरबे शिशु कन्या का क्या नाम रखा गया? तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर छब्बीस। क्या है इसका सही आंसर? क्वेश्चन नंबर छब्बीस का आंसर, तो इसका आंसर है आस्था। आस्था यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर देखिए ग्यारह मई दो हज़ार को भारत में एक अरब शिशु के रूप में जन्म लेने वाली कन्या को आस्था नाम दिया गया था। दिल्ली के यहाँ पर दिल्ली के सफद सफर सफदरगंज सफदरगंज जो अस्पताल में इसका यहाँ पर जन्म हुआ था इन, इनका। आप आज ही Unacademy डाउनलोड कर लें। Unacademy ऐप बहुत ही आपके लिए बहुत सारे फायदे हैं। अगर आप यहाँ पर प्लस सब्सक्रिप्शन जो है आप खरीदते हैं तो आपके लिए यहाँ पर एक देखिए वर्चस्व नामक यह एक पत्रिका है जिसमें आपको यह फ्री में मिलती है प्लस क्लास में। इसके माध्यम से आप समसामयिकी पत्रिका के माध्यम से करंट अफेयर कवर कर सकते हैं। यहाँ से आप पूरा करंट अफेयर और इसके माध्यम से देखिए यहाँ पर बहुत सारे बैच कोर्स अभी चालू हैं, चल रहे हैं, आप देख सकते हैं। M P S I, M P police और M P P S C Vyapam से संबंधित सभी यहाँ पर बैच चालू हैं। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं M P S I batch course जो है तीन नवंबर से है, चालू चल रहा है अभी है। और एम पी एस I है जो फाउंडेशन बैच है भी है चार नवंबर से। यहाँ पर बहुत सारे बैच कोर्स हैं। फिर इसके बाद हम आपके लिए यहाँ पर बता दें कि admission फीस जो है आपके लिए इसमें हम एक कोड बताएंगे, अगर आप खरीदेंगे तो आपके लिए यहाँ पर दस परसेंट ऑफ में मिलेगा। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं, यहाँ पर आपके लिए हम बता दें कि यहाँ पर देखिए अगर आप जो admission फीस है यहाँ पर देखिए एक महीने की यहाँ पर जो फीस दी गई है वह सोलह सौ रुपये दी गई है। कितनी? सोलह सौ रुपये। अगर आप SUMIT_JAIN, जो आपके लिए रेफरल कोड दिख रहा होगा SUMIT_JAIN, अगर आप यह यूज करेंगे तो आपके लिए यहाँ पर दस परसेंट ऑफ में यह टेस्ट सीरीज आपके लिए उपलब्ध है। तो यानी कि सोलह सौ रुपये में आप दस परसेंट आपके लिए ऑफ में मिलेगा तो चौदह सौ चालीस रुपये की यह आपके लिए सीरीज मिल जाएगी। फिर इसके बाद आपके यहाँ पर देखिए तीन महीने का है यहाँ पर कोर्स चार हजार रुपये का। अगर आप SUMIT_JAIN referral code use करते हैं तो छत्तीस सौ रुपये का यह आपके लिए कोर्स मिलेगा, दस परसेंट ऑफ में है। और छह महीने का है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सात हजार दो सौ रुपये का है। अगर आप SUMIT_JAIN जो कोड है इसको यूज करेंगे तो यह आपका है छह हजार चार सौ अस्सी रुपये का। और यहाँ पर देखिए बारह मंथ का है आपका, बारह महीने का आपका आठ हजार आठ सौ रुपये का। और ये कूपन कूपन जो कोड है इसको कोड है इसको यूज करेंगे तो सात हजार नौ सौ बीस रुपये का है। और यहाँ पर देखिए चौबीस महीने का है यहाँ पर कोर्स बारह हजार आठ सौ रुपये का। लेकिन अगर आप SUMIT_JAIN जो रेफरल कोड है इसको यूज करेंगे दस परसेंट ऑफ में पाएंगे और ग्यारह हजार पाँच सौ बीस रुपये में यह आपके लिए कोर्स मिल जाएगा चौबीस महीने का। मगर आपके लिए यहाँ पर याद रखना है क्या है, SUMIT_JAIN जो कोड है रेफरल कोड है इसको यूज करना है, तभी आपके लिए यहाँ पर दस परसेंट ऑफ में यह सीरीज या कोर्स आपके लिए उपलब्ध है। तो आज ही आप Unacademy app डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर से या लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए वीडियो के, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर लें, बहुत सारे आपके लिए यहाँ पर फायदे हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार देश में दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह दशक के दौरान जनसंख्या वृद्धि दर कितने प्रतिशत रही है? तो जनसंख्या वृद्धि दर बताना है दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के दशक के बीच। तो इसका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर एक, यानी कि क्या है सत्रह दशमलव सात प्रतिशत, सत्रह दशमलव सात प्रतिशत यह सही आंसर है विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व कितने व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, यह बताना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का आंसर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका सही आंसर है विकल्प नंबर डी, यानी कि ग्यारह सौ छह, ग्यारह सौ छह यह आपका सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में भारत में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत था। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए क्या है कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत था, तो कितना था? तो यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि अड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत, अड़सठ दशमलव आठ आठ प्रतिशत है आपका सही आंसर है विकल्प नंबर एक। यहाँ पर देखिए शहरीकरण के स्तर में दो हज़ार एक की जनगणना में यहाँ पर सत्ताईस दशमलव आठ एक प्रतिशत से दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में इकतीस दशमलव एक छह प्रतिशत की वृद्धि हुई। ग्रामीण जनसंख्या के अनुपात में बहत्तर दशमलव एक नौ से यहाँ पर अड़सठ दशमलव आठ चार प्रतिशत की यहाँ पर गिरावटी आई। अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार साक्षरता आंकड़ों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? सत्य नहीं है कथन वह बताना है। साक्षरता दर में काफी सुधार हुआ, दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के दौरान साक्षरता जनसंख्या में वृद्धि हुई, या भारत में साक्षरता दर तिहत्तर दशमलव जीरो प्रतिशत आकलित की गई है, केरल में शत प्रतिशत साक्षरता पाई गई है। तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तीस का वह है विकल्प नंबर डी कि केरल में शत प्रतिशत साक्षरता पाई गई है। यह जो कथन है यह कैसा है? असत्य है, सत्य नहीं है। देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार देश में औसत साक्षरता चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत है और दो हज़ार ग्यारह में केरल की साक्षरता यहाँ पर तिरानवे दशमलव नौ एक प्रतिशत है। केरल में है कितनी है? दो हज़ार ग्यारह के अनुसार है तिरानवे दशमलव नौ एक प्रतिशत। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं कि यह वीडियो कैसा लगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।